So hello guys, welcome back to the channel. डाल रहा हूँ आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। तो गाइस मैंने अभी थोड़ा रिसेंटली मैंने travel किया था Delhi से Bangalore अपने किसी ऑफिस के काम से। तो मैंने सोचा आज तक कभी मैंने ऐसे जर्नीज़ को कवर नहीं किया था वीडियो के फॉर्मेट में, तो मैंने सोचा इस बार कि क्यों ना यार ट्राई करके देखा जाए इस पूरी जर्नी को मेरी वीडियो फॉर्मेट में कैप्चर करने के लिए। तो मेरी फ़्लाइट थी सुबह सात बजे की, मैंने अपनी ब्लू स्मार्ट की कैब बुक कर ली थी पहले ही एक दिन। और ये काफ़ी रिलायबल सर्विस लगती है मुझे ब्लू स्मार्ट की। ये लोग आपके आप पास अराउंड टेन फिफ्टीन मिनट्स पहले आ जाते हैं। तो ये जो आप वीडियो में टाइम देख रहे हैं, this is very early morning. ये अराउंड पाँच बजे का टाइम होगा जब मैं airport जस्ट पहुंचने वाला था। तो गाइज़ वैसे तो मेरे घर से टाइम ज़्यादा लगता नहीं है, बीस मिनट का ही टाइम लगता है, पर फिर भी मैं नॉर्मली यार ट्राई करता हूँ कि मैं एटलीस्ट डेढ़ घंटा पहले अपने बोर्डिंग टाइम से पहुँच जाऊँ यार airport पे, क्योंकि यार कई बार ना कुछ भी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो बड़ी अनएक्सपेक्टेडली हो जाती हैं। तो इसलिए यार मैं टाइम पे travel करना मतलब airport पहुंचना प्रेफर करता हूँ। तो भाई सुबह का टाइम था इसलिए भाई बीस मिनट में ब्लू स्मार्ट वाले भाई साहब ने फटाफट पहुंचा दिया हमें airport. और भाई मतलब सुबह के टाइम भी आप जैसे ही airport वाली साइड आते हो ना, मेरी flight थी ये आपका टर्मिनल थ्री से, टी थ्री से। तो भाई ट्रैफिक तो मतलब ऐसा लग रहा था मुझे कि भाई काफ़ी सारे लोग मतलब travel कर रहे हैं सुबह के टाइम भी, और ये आपका अर्ली मॉर्निंग का टाइम है। तो भाई अपना क्योंकि मैंने मैं नॉर्मली यूज़ करता हूँ आपका डिजी यात्रा, तो मैंने डिजी यात्रा से दो मिनट में मारी एंट्री airport के अंदर। और भाई फिर मैं निकला अपना बोर्डिंग पास प्रिंट करने के लिए, क्योंकि मेरे पास एक ही सिंगल लगेज था जो कि मेरा सात किलो से भी कम था और मैं उसे केबिन में ही ले जाने वाला था, तो मुझे कोई जाके आ, मतलब बैगेज को ड्रॉप नहीं करना था। तो अपन सीधे गए मशीन पे, वहाँ पर जाके भाई अपना Air India का अपन ने निकाल लिया बोर्डिंग पास, और सीधे हम लोग चल दिए फिर आपका सिक्योरिटी की तरफ। एंड भाई जब से डिजी यात्रा वाला हिसाब आया है ना, और अगर आपको कोई चेक इन बैगेज नहीं है, यानी कोई आप जो प्लेन के नीचे वाले होल्डिंग में जो सामान रखा जाता है वहाँ पे आपको नहीं रखवाना है सामान, आपको सीधे केबिन में लेके जाना। तो भाई मेरी ये वाला प्रोसेस इतना स्मूथ था भाई, मेरे को लिटरली बीस बाईस मिनट लगे होंगे और मैं सिक्योरिटी क्लियर करके अंदर बोर्डिंग गेट्स की तरफ चलने लग गया था। और भाई टी थ्री तो आपको पता ही है, काफ़ी बड़ा airport है। और यहाँ पर भाई आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, नए नए स्टोर्स हर बार खुले हुए मिलते हैं मेरे को। हालांकि मैं काफ़ी सात आठ महीने के गैप के बाद airport आया था। और तो हमेशा भाई यहाँ का ना एक वाइब सी अलग मिलती है कि आपको आके लगता है कि भाई हम्म travel वाला माहौल बन जाता है एकदम से।
आ, और क्योंकि सुबह का भाई बहुत अर्ली टाइम था, मुझे थोड़ी भूख भी लग गई थी। और आ, क्योंकि भाई घर पे इतना अर्ली मॉर्निंग कोई उठ के मेरे लिए खाना तो बनाता नहीं, ना मेरे पास टाइम था। तो मैंने यही सोचा था, मैंने एक अपना एप्पल कट कर लिया था और कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल लिए थे यार, और सोचा था कि airport पे ही जाके कहीं साइड में बैठ के खा लूँगा यार, क्योंकि सुबह का टाइम है, बहुत ज़्यादा मतलब भर के भी नहीं खाना चाहता था मैं। बट फिर भी मैंने सोचा यार जाके एक मैकडॉनल्ड्स का बर्गर ले लेते हैं, एक ब्लैक कॉफ़ी और अ, साथ में अपने एप्पल्स और ड्राई फ्रूट्स भाई। तो ये था अपना मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट, क्योंकि फ़्लाइट में मेरे कोई मील होने नहीं वाली थी तो मैंने पहले ही कर लिया था यहाँ पर। फिर भाई चला मैं अपने बोर्डिंग गेट की तरफ। अ, अपना एज़ यूजुअल टिम हॉर्टन्स दिखा, भूटानी वालों ने अपना कुछ तो लगाया हुआ था वहाँ पे घरों का मार्केटिंग का। मेरे लिए एक चीज़ बेस्ट हो गई थी, आप जो सामने देख रहे हो ना कि गेट नंबर 27, मेरा गेट नंबर 27 ही था, आई थिंक 27 बी था मेरा, जो कि जस्ट आप बोर्डिंग गेट्स के लिए जब एंटर करते हो पहला ही दूसरा गेट पड़ जाता है। तो भाई नहीं तो आप देखो आगे तक काफ़ी जाना पड़ता है, नहीं तो कई बार आपके लंबे लंबे गेट्स पड़ते हैं, मैंने लोगों की फ़्लाइट छूटते हुए भी देखी है। क्योंकि भाई अभी बोर्डिंग में टाइम था तो थोड़ा सा घूमने के लिए निकल गए। अब देख रहे हैं भाई, ये वैसे तो मैंने बहुत बार देखा हुआ है भाई, बट क्योंकि मैं वीडियो फॉर्मेट में इस चीज़ इस जर्नी को कैप्चर कर रहा हूँ तो इसलिए मैंने सोचा थोड़ा आगे तक घूम के आते हैं। टाइम पास कर रहा था बेसिकली मैं यार, मेरे से अब जब सुबह एक बार ब्लैक कॉफ़ी पी लो इतनी स्ट्रॉन्ग तो उसके बाद भाई बैठा नहीं जाता यार। फिर ये जो आप स्टोर देख रहे थे यहाँ पे रिले, यहाँ से जाके मैंने एक पानी की बॉटल उठाई थी। तो भाई अर्ली मॉर्निंग हो गई और अ, थोड़ा दिखने लग गया था। ये वो क्रू था जो एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ़्लाइट को अभी लेके आया था। वो जो आप साइड में अगर आपने देखा होगा एयर इंडिया एक्सप्रेस का जो फ़्लाइट खड़ी हुई है, वही हमारा प्लेन होने वाला है जिससे हम लोग travel करेंगे भाई Bangalore. और फिर सुबह होते होते एयर इंडिया का A350 भी आके लग गया था आ, बिल्कुल बराबर में। हालाँकि मेरा काफ़ी मन था इस फ़्लाइट में बैठने का, बट वो भी आपको वीडियो जाके वीडियो में आगे इनफैक्ट पता चलेगा कि वो भी तमन्ना पूरी हो गई थी। तो भाई फाइनली ऑन टाइम अपनी बोर्डिंग के लिए इन्होंने गेट्स खोल दिए थे, तो सब लोग चल दिए अपना फ़्लाइट की तरफ बोर्डिंग करने के लिए। और पूरी फ़्लाइट भाई खचाखच बुक थी यार। मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार अर्ली मॉर्निंग फ़्लाइट है और इतनी सारी फ़्लाइटें Bangalore के लिए जाती हैं तो शायद थोड़ी खाली मिले, बट नहीं भाई फ़्लाइट पूरी लोडेड थी, एक भी सीट खाली नहीं थी। और यहाँ से दोबारा भाई अपने A350 को निहारते हुए आ, फिर आ गए थे भाई हम अपना फ़्लाइट में। ये था आपका एयर इंडिया एक्सप्रेस का बोइंग 737 मैक्स। और आ, ये सीट आप देख सकते हो कि भाई मेरी हाइट अराउंड 5'10" 11 है, फिर भी ठीक थी भाई, कंफर्टेबल थी बैठने के लिए बंदे के लिए। और आ, बाकी तो इसमें कोई स्क्रीन व्रीन तो होता नहीं है, आप इसमें देख सकते हो कि मैंने आपको हैंड के उससे भी बताया। मेरे ख्याल से जो बंदे छः फीट या छः फीट प्लस हैं उनके लिए सीट थोड़ी क्रैम्ड अप है यार, वो लोग कंफर्टेबली नहीं बैठ सकते। एक नया फीचर मैंने इसमें ये देखा कि यहाँ पे इन्होंने एक यूएसबी का बटन दिया हुआ है भाई, पोर्ट। आप अगर अपना फ़ोन वगैरह चार्ज करना चाहते हो, जो कि पहले मैंने फ़्लाइट्स में नहीं देखा था नॉर्मली, बट अब यहाँ पे मिलने लगा। और ये एक आप देखो नई फीचर मैंने देखा भाई, ये लोग बड़ी देर से ना जब तक flight खड़ी हुई थी चलने के लिए, लोग खड़े हुए कुछ वेट कर रहे थे, तो मैंने कहा ये लोग वेट क्यों कर रहे हैं। तो देखा भाई Air India ने शायद ही कुछ नया प्रोसेस स्टार्ट किया कि इन लोगों को खड़े होकर flight की तरफ हाथ हिलाना होता है। और फिर उसके बाद भाई हम आ गए थे अपने क्रूजिंग एल्टीट्यूड पे, जो कि कैप्टन ने बताया था it was around thirty six thousand feet और पूरी बादलों की लेयर थी। इस टाइम हम शायद आपका मुंबई वाला जो रीजन होता है, महाराष्ट्र वाला जो रीजन होता है, उसको क्रॉस कर रहे थे। एंड flight स्मूथ थी यार, flight में कोई इतनी टर्बुलेंस वगैरह नहीं थी। मतलब इनफैक्ट हम समय से थोड़ा दस पंद्रह मिनट पहले ही पहुँच गए थे जो इसका अराइवल टाइम था Bangalore में। काफ़ी सुकून लग रहा था। फिर भाई अपन लैंड हो गए आपका Bangalore airport टर्मिनल टू। तो ये गाइज नया टर्मिनल बना है Bangalore airport पे, पहला है टर्मिनल टी वन और ये है टी टू। भाई कसम से ये airport पे मतलब जहाँ पे flight ने हमें उतारा था वहाँ से भाई लिटरली नाना करते मतलब आपको एक डेढ़ किलोमीटर तो भाई चलना पड़ेगा। मतलब इतना लंबा रास्ता है ना वो कि आपको लगेगा भाई बस करो यार, हो गया, अभी पहुँच गए। और चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं भाई, एंडलेस सा रास्ता लग रहा था मतलब मेरे को तो ऐसा। फिर भाई यहाँ बाहर आए, इन्होंने बड़े स्क्रीन वीन लगा रखे हैं, शोबाजी है, अ, थोड़ा अच्छा भी लग रहा था, ब्राइट ब्राइट। और फाइनली खुशी थी कि भाई चलो फाइनली एग्जिट की तरफ आ गए, airport का वो लंबा रास्ता चलना ख़त्म हुआ। और क्योंकि मेरे पास कोई गाइस चेक इन लगेज था नहीं तो मेरे को कुछ अपना सामान भी नहीं उठाना था, अपना बैग मैं अपने साथ लेकर चल रहा था। और क्योंकि मैं कंपनी के काम से आया था यहाँ पर, तो कंपनी मेरे लिए कैब अरेंज करी हुई थी, जो कि एक गाड़ी मुझे लेने के लिए आई थी। और वो भी मैं आपको आगे दिखाता हूँ। मेरे को एक्चुअली जाना था होसूर। वो जगह आपकी एक्चुअली पड़ती है airport से अराउंड सिक्सटी सेवन या सत्तर किलोमीटर के आसपास आप मान लो, तो दो घंटे का टाइम मैप में मुझे दिखा रहा था। और होसूर पड़ता है आपका कर्नाटका और तमिलनाडु के बाउंड्री पे, तो वो होसूर एक्चुअली कहने के लिए मतलब Bangalore ही उतरना पड़ता है आपको, बट वो पड़ता है तमिलनाडु में, बिल्कुल बाउंड्री क्रॉस करते ही पड़ता है। तो ये भाई अपन बाहर आ गए। बाहर वेदर अपना ठीक था, ना गर्म था ना भाई ठंडा था, प्लेजेंट लग रहा था मेरे को तो। हालाँकि दिन का टाइम था, थोड़ी धूप ज़्यादा चमक रही थी, फिर भी इतनी गर्मी कुछ महसूस नहीं होती, मतलब पसीना नहीं आ रहा था भाई। फिर भाई चले, क्योंकि मैं पहली बार इस टर्मिनल पे आया था, मेरे को कैब वाले ने बोला था कि आप बाहर निकल के नीचे जाके जो पिकअप पॉइंट होता है वहाँ पे मिलिएगा, वहाँ पे कैब आ जाएगी। अब भाई मेरे को यहाँ पे समझ नहीं आ रहा कि भाई पिकअप पॉइंट है कहाँ। एक जगह लिखा हुआ तो मुझे दिख रहा था कि कार पार्क एंड पिकअप, ये जैसा अभी ऊपर दिखा, बट मुझे ये नहीं पता था कि यही वाले कार पार्क या पिकअप की वो बात कर रहे हैं।
फिर मैंने ड्राइवर को फ़ोन किया भाई, फ़ोन करके मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि हाँ, एक तो यार लैंग्वेज की बड़ी दिक्कत होती है ना वो, क्योंकि बंदा तमिलनाडु का था, तो उनको मतलब इंग्लिश थोड़ा मतलब उस बंदे को नहीं समझ आ रही थी, वो टूटी फूटी इंग्लिश बोल रहा था। फिर भाई फाइनली मैं एस्केलेटर्स लेके नीचे गया और अ, जो कि आपका कार पिकअप एरिया है, यहाँ पर अगर अ, जो भी प्राइवेट कार्स हैं या आपको पिकअप करने के लिए आ रहे हैं तो आप डायरेक्टली नीचे आके आप अ, जो मेरे को ड्राइवर ने बोला था कि आप जिस भी पिलर के पास आके खड़े होगे ना उसका नंबर मेरे को बता देना, मैं वहाँ पे गाड़ी लेके पहुँच जाऊँगा। तो मैं यहीं पे आपका पिलर नंबर तीन चार के बीच में खड़ा हो गया, मैंने उसको बोल दिया, मैंने कहा भाई मैं चार नंबर के या तीन नंबर के पास खड़ा हूँ, आप आ जाइए। तो भाई ने कहा ठीक है सर मैं आता हूँ, आप दो चार मिनट का टाइम दीजिए। तो खड़े होके थोड़ा हमने बेसमेंट को ही कैप्चर कर लिया, क्योंकि नया airport है, सब साफ साफ है बिल्कुल। तो भाई अपनी गाड़ी आ गई थी, गाड़ी से अपन निकल लिए होसूर की तरफ, लंबा रास्ता होने वाला था। और अ, क्योंकि सुबह का मैं थोड़ा थका हुआ था, अब कॉफ़ी का असर भी ख़त्म हो चुका था मेरा, तो मैंने सोचा यार थोड़ा सो लें, बट पता नहीं क्यों मेरे से कभी ना ऐसे travel के टाइम पे ना सोया नहीं जाता, ना मैं flight में सो पाता हूँ और अ, ना मैं इसमें कैब में बैठ के सो पाया। और अ, वैसे तो होसूर जाने के दो रास्ते हैं, एक तो जो आपका मेन Bangalore में से निकलता है, बट क्योंकि ये दिन का टाइम था और थोड़ा ट्रैफिक को अवॉइड करने के लिए मेरे को कैब वाला बंदा थोड़ा आउटर से लेके गया। मतलब आप अ, ये मान के चलो कि जैसे जो लोग अ, आप अ, अगर दिल्ली गुड़गांव जाते हो, गुड़गांव से दिल्ली जाते हो, दिल्ली से गुड़गांव मतलब नोएडा वाली साइड तक जाते हो, तो कई बार क्या है हम वो पहाड़ी वाला रास्ता ले लेते हैं ना आउटर से, तो ये उस तरीके का रास्ता था। फिर भाई ये होसूर एंटर करने के बाद आई थिंक ये थोड़ा सा पहले था, तो ये एक लेक टाइप पड़ती है वहाँ पे, काफ़ी बड़ी लेक है। तो क्योंकि अभी बारिश का सीज़न वहाँ पर जस्ट ही ख़त्म हुआ है, बट फिर भी थोड़ी मोड़ी बारिश चल रही थी। और फिर भाई अपन आ गए थे अपने जो कंपनी ने अपने को होटल रूम बुक करके दिया था। ये होटल था होसूर में ही, होटल हिल्स करके। ऑल दो ये थ्री स्टार प्रॉपर्टी है भाई, बट मेरे को यहाँ की सर्विसेज बहुत अच्छी लगी, स्टाफ बहुत अच्छा था, कर्टियस था, रूम्स वर वेरी क्लीन। कोई मेरे को ऐसी अनहाइजीनिक चीज़ नहीं दिखी। क्योंकि मेरा फ्लोर, ये जो रूम था ये सिक्स फ्लोर पे था, तो वहाँ से भाई आपका ये जो हाईवे आप देख रहे हो ये चेन्नई वाला हाईवे है, यही सीधा आपका कन्याकुमारी तक चला जाता है, तो बहुत बिजी भाई, पूरी रात इस पे बस ट्रक गाड़ियाँ धड़ाधड़ चलते रहते हैं भाई। हालाँकि उससे मेरे को कोई डिस्टरबेंस नहीं हुई क्योंकि आवाज़ इतना कुछ आ नहीं रही थी। हाँ कभी कभार हॉर्न्स की आवाज़ आ रही थी, वो ट्रक के जो डीप वाले हॉर्न्स नहीं होते हैं, उनकी आवाज़ बीच में आ रही थी। और अ, फिर भाई ओवरऑल मतलब मेरे को एसी भी कुछ ऐसा खास बार बार चलाना नहीं पड़ा, रूम ठंडा करके इतना नॉर्मल था। रात को वहाँ पे भी थोड़ा ठंडा हो जा रहा था, रात का टेम्परेचर कितना आई थिंक अराउंड 21-22 डिग्री के आसपास जा रहा था, तो कोई ऐसी गर्मी वाली बात नहीं थी वहाँ पर।
और अ, फिर भाई अपन क्योंकि थक गए थे तो अपन ने किया रिलैक्स, हालाँकि। और अ, फिर भाई ये यहाँ पर मेरा क्योंकि ब्रेकफास्ट भी इंक्लूडेड था तो नेक्स्ट डे भाई अ, अपन ने किया ब्रेकफास्ट। और ब्रेक भाई इस होटल का हाँ एक बात आपको बोलूँगा यार, खाना बहुत बढ़िया था। मैंने अपना रूम सर्विस में मतलब डिनर भी मंगाया है जिसमें आपका वहाँ की अ, सब्ज़ी चेट्टीनाड, बटर रोटी, रायता, ग्रीन सैलेड, दाल तड़का, वेजिटेरियन खाना ही मंगाया मैंने मोस्टली। तो भाई हर एक आइटम इतना बढ़िया था खाने में, मतलब टेस्ट लाजवाब। ये ये मेरे फ्लोर की वो गैलरी कह सकते हो आप, मेरा रूम बिल्कुल कॉर्नर में जाके था। और अ, बढ़िया हिसाब भाई इस होटल का ये। फिर उस टाइम पे जब भाई मैं चेकआउट कर रहा था, कोपर बोल इनका रेस्टोरेंट का नाम है जहाँ पे भाई आपका मोस्टली ब्रेकफास्ट सर्व होता है, जहाँ से खाना बन के आता है। ये है भाई उनके रिसेप्शन लॉबी, मैं अपना चेकआउट कर रहा था। ये एक्चुअली एक दिन बाद की है, मैंने बीच में कैप्चर नहीं किया था, तो आप लोगों के लिए थोड़ा होटल की हाँ आउटर दिखा देता हूँ। ये भाई एक बड़ी विंटेज कार इन्होंने बाहर खड़ी करके रखी हुई थी, प्रेसिडेंट करके, ये मतलब थोड़ा आइकॉनिक बनाने के लिए होटल को। और इस होटल में हाँ आपको यार एक बहुत बढ़िया स्विमिंग पूल भी मिल जाता है, क्योंकि मेरे पास स्विमिंग कॉस्ट्यूम नहीं थी तो मैंने वो ट्राई भी नहीं किया। मन बहुत था पर क्या करें भाई, स्विमिंग कॉस्ट्यूम नहीं थी। तो भाई ये था, धूप निकल रही थी, अब आ गए थे अपन वापस अ, अपनी कैब में। और अ, यहाँ से भाई अब अपने को बीच में मेरे को अपने ऑफिस का जो फैक्ट्री में काम था वो मैंने पूरा कर लिया था। और अ, फिर उसके बाद भाई अब समय हो गया था कि अपना अ, नहीं इनफैक्ट सॉरी, मैं ये इस टाइम पे मैं अपनी फैक्ट्री जा रहा था सुबह के टाइम ब्रेकफास्ट करके। और अ, उम्मीद थी कि मैं टाइमली यहाँ से निकल जाऊँ क्योंकि मेरी रात की फ़्लाइट थी आठ बजे की, तो मैंने प्लान किया था कि मैं तीन बजे निकल जाऊँगा यहाँ से टू अवॉइड एनी डिलेज। तो ये थे भाई, हम लोग निकल गए थे वापस तीन बजे बिल्कुल ऑन टाइम airport के लिए। भाई ये श्रीनिधि वैभव पे भी मैं खाने के लिए आया था अपने ऑफिस कलीग्स के साथ। भाई प्योर वेजिटेरियन रेस्टोरेंट, बढ़िया वैरायटी, अच्छा खाना। तो आप अब अगर अगर कभी होसूर साइड जाओ तो भाई ट्राई कर सकते हो इसको। और यहाँ पर मैंने एक चीज़ देखी थी भाई, यहाँ पर ना ये पटाखों की बड़ी बड़ी दुकानें भाई, इसमें वीडियो में शायद कैप्चर नहीं हो पाए क्योंकि सेवाकाशी जो जगह है जहाँ मेन पटाखे बनते हैं वो तमिलनाडु में ही पड़ता है। और मेरे को यहीं के बंदे ने बताया, कहता कि सर Bangalore में कुछ ऐसे पटाखों की ज़्यादा दुकानें हैं नहीं, तो सारे लोग बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ पे आते हैं पटाखे लेने के लिए। तो ये जो आप सामने टोल बूथ देख रहे हो, ये टोल बूथ है भाई जो डिफ- अ, आपका सेपरेट आउट करता है कर्नाटका को और तमिलनाडु को। तो अब हम भाई आ गए थे कर्नाटका में। तो ड्राइवर साहब ने बताया, कहता कि क्योंकि अभी तीन बज रहा है, ट्रैफिक का पीक टाइम साढ़े चार पाँच बजे के आसपास चालू होएगा, तो हम बीच वाले Bangalore में से ही निकल सकते हैं, जो थोड़ा छोटा भी पड़ेगा रास्ता। और अ, हमारा एंटिसिपेटेड टाइम दिखा रहा था airport पहुँचने का दो घंटे, यानी अगर मैं तीन बजे निकला था तो अराउंड मेरे को पाँच दस के आसपास गूगल मैप्स पे दिखा रहा था कि मैं airport पहुँच जाऊँगा। और अ, अपन ये Bangalore सिटी को क्रॉस कर रहे हैं भाई, फिर आ गए थे मेन इंटीरियर Bangalore में, वही कॉर्पोरेट वाला वाइब आ रहा था पूरा।
तो यहाँ पर मैंने कुछ वीडियो को कवर किया देखते हुए कि भाई कोर, और यहाँ पर थोड़ा सा क्राउड भी अलग हो जाता क्योंकि मैं आउटर में था ना, तो वहाँ पे भाई बिल्कुल वो आप एक मान के चलो वो इंडस्ट्रियल एरिया है होसूर जो है, बट यहाँ पे आके बिल्कुल ही एक तरीके से मतलब क्राउड भी बदल गया था। तो यहाँ पे भाई अपना जेप्टो वेप्टो दिखने लग गया, रेजर पे का ऑफिस दिखा, कॉर्पोरेट ऑफिस। और अभी क्योंकि खाली दिख रहा है क्योंकि अभी मेरे ख्याल से साढ़े तीन का टाइम हो रहा था, हम आधे घंटे में पहुँच गए थे Bangalore इंटीरियर में, और इसलिए कुछ ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है। और ये भाई हम अपना airport पहुँचते हुए ये बहुत बड़ी मूर्ति देखी। और यहाँ से भी अपनी भाई डिपार्चर flight टर्मिनल टी टू से ही होने वाली थी, तो मैंने ड्राइवर साहब को पहले ही बता दिया कि भैया टी टू लेके चलना, टी वन ना ले जाना। और airport साइड का तो रास्ता आप देख रहे हो ना कैसा वो चौड़ा चौड़ा हो जाता है बिल्कुल, आसमान में हल्के हल्के बादल दिख रहे थे, वेदर प्लेजेंट था भाई। तो आ गए थे भाई अपन वही डिजी यात्रा से अपन ने एंट्री करी दो मिनट के अंदर। उसके बाद भाई ये थे अपने विस्टारा के चेक इन काउंटर्स, और जो कि आप Air India ही कह सकते हो। तो सामने था आपका डोमेस्टिक के लिए डिपार्चर। फिर दोबारा यहाँ पे मेरे को अपना, क्योंकि मेरा बोर्डिंग पास डिजी यात्रा के थ्रू फ़ोन में ही था, तो बस मेरे को स्कैन करना था और दो मिनट के अंदर मैंने ये एरिया भी कवर कर लिया था। फिर भाई अपन सीधे अंदर जाके आ गए थे सिक्योरिटी पे। तो अगेन मैंने डिजी यात्रा यूज़ किया तो मेरे को मैक्सिमम बीस मिनट का टाइम लगा था सिक्योरिटी तक कवर करने के लिए और उसको क्लियर करने के लिए। फिर भाई ये यहाँ पे कुछ मूर्तियाँ लगाई हुई थी इन्होंने, कुछ कल्चरल हेरिटेज का पार्ट है ये। मैं पास जाके तो इनका डिटेल नहीं पढ़ पाया क्योंकि मुझे जल्दी लग रही थी कि मैं जल्दी से जाके अपनी सिक्योरिटी क्लियरेंस करूँ और जाके कुछ खाऊँ, क्योंकि मेरे को भूख लगी हुई थी बहुत ज़्यादा। फिर भाई कवर करते हुए अपन चल दिए सीधे आगे। और भाई जैसे ही आप इस वाले एरिया में घुसते हो ना भाई, आपको लगेगा कि आप airport के अंदर नहीं हो, आप किसी बढ़िया लेविश मॉल के अंदर हो। भाई ये देखो भाई मॉन्ट ब्लॉन्क, और फिर उसके बाद आपका टिम हॉर्टन्स ज़रूरी होती है भाई, इनको तो हर जगह ही अपना आउटलेट खोलना है। और फिर भाई ये टूमी कुछ ये ब्रांड है जो आपका शायद कुछ बैग्स वगैरह बनाती है। फिर भाई हम और अंदर चले भाई, ए यहाँ पर मतलब जेम्स मार्टिन किचन, ये कोई ब्रिटिश चेन है उसका किचन, मतलब कोई भी आउटलेट मतलब ऐसा नहीं था जो फंकी ना हो भाई। मतलब हार्ड रॉक कैफे तक अंदर खोला हुआ है, फिर हैमलेज स्टैंडर्ड, फिर भाई सत्यपॉल ने अपना आउटलेट खोला हुआ है यहाँ पर। और अ, फिर भाई और अंदर चला तो सामने आपको दिखाऊँगा कि भाई आपको हार्ड रॉक कैफ़े दिखेगा। मतलब airport के अंदर हार्ड रॉक कैफ़े बता रखा है यार। फर्जी कैफ़े, ये लो भाई फर्जी कैफ़े भी था। एक्चुअली मैं आपको मैं बताऊँ, मैंने कुछ भी नहीं खाया है यहाँ पर, क्योंकि ये सारे आउटलेट्स ऐसे हैं ना कि जिसमें मेरे को ऐसा लगता है कि भाई जंक फूड मिलता है और अ, वही बर्गर फ्राइज ये खा लो वो खा लो। भाई मेरे को थोड़ा नॉर्मल टाइप की मील चाहिए थी, जो कि मेरे को एक ऐसा आउटलेट नहीं मिला कि जहाँ पे मिल जाए। के एफ सी था, वहाँ पर भी नहीं खाना था मेरे को, वही फ्राइड चिकन वगैरह ये सब।
फिर भाई थोड़ा सा और एक्सप्लोर किया airport को। मेरा गेट था डी फोर डी फाइव, और अभी क्योंकि टाइम था तो थोड़ा बाहर आके ये एरिया में आके मैं देखने लग गया था ये क्या है, तो पता चला तो ये भाई एक खुला स्मोकिंग जोन बनाया हुआ है भाई airport पे लोगों के लिए। और अ, फिर हो गया था भाई अपना टाइम, flight टाइमली मतलब बोर्डिंग स्टार्ट हो गई थी। और भाई जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना, मन था A350 में travel करने का, तो अपनी वापसी की flight थी A350 aircraft Air India का, वही जो सुबह अपने को दिखा था ना बढ़िया वाला नया जहाज़। और काफ़ी सारे पैसेंजर्स आ जाते हैं यार इसमें, आई थिंक ना ना करते तीन सौ साढ़े तीन सौ पैसेंजर तो travel कर रहे होंगे भाई, क्योंकि बोर्डिंग काफ़ी लंबे टाइम तक चली थी। अभी जैसे अंदर चलते हैं, अंदर चल के भी मैंने थोड़ा सा कैप्चर किया वीडियो में, आपको दिखाता हूँ। और चल रहे हैं फिर भाई आ गए अपना flight के अंदर। तो आप देखो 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 सीट देखो आप कितनी सारी है इसमें, ट्रिपल आइल वाला स- अ, मतलब कॉन्फ़िगरेशन यूज़ किया हुआ है। तो तीन सीट तीन सीट तीन सीट, यानी तीन कॉर्नर में, तीन बीच में, तीन साइड में। तो बिजनेस क्लास तो आगे था, तो प्रीमियम इकोनॉमी को हमने क्रॉस किया और उसके बाद भाई आ गए अपनी सीट पे थर्टी सिक्स बी। स्क्रीन दिया हुआ था भाई एंटरटेनमेंट के लिए। लेग स्पेस मेरे को थोड़ा सा कम लगा इकोनॉमी क्लास में। इनफैक्ट मेरे को एयर इंडिया एक्सप्रेस में बेटर लगा इनका जो बोइंग सेवन थ्री सेवन में जो लेग स्पेस था, ये मेरे को थोड़ा ज़्यादा ही क्रैम्प्ड अप लग रही थी। हाँ flight ये भी भाई फुली लोडेड थी। फिर भाई सेफ्टी वीडियो आया जो कि india की कल्चर से इंस्पायर्ड रखा गया है। ये आपको नए Air India के जो प्लेन्स हैं उसमें आपको ये वीडियोस देखने के लिए मिलेंगी। और अ, फिर भाई अपना flight टाइमली अपना टेक ऑफ करी Bangalore से Delhi के लिए। क्योंकि प्लेन नया है तो इसके इंजन्स में भी कुछ नई टेक्नोलॉजी लगाई हुई है कि जिससे कि बहुत ज़्यादा आवाज़ नहीं आती आपके केबिन में। और अ, क्योंकि मैंने कुछ खाया नहीं था तो भाई मेरे को अ, याद था कि मेरी जो flight में मील इंक्लूडेड है डिनर, वो सर्व किया जाएगा। तो मैंने सोचा था कि चलो कोई बात नहीं यार, भूख को और थोड़ी देर काबू रखते हैं और अ, जाके खाएँगे सीधा flight के अंदर ही। तो भाई इन्होंने पूरा अलग अलग म्यूज़िक्स के जो डांसेस होते हैं उनको कवर करके इन्होंने सेफ्टी वीडियो बनाई हुई है, लाइक घूमर और आपका राजस्थानी डांस जो होता है। तो ठीक है यार, अ, एक दो टाइम देखने के लिए <laughs> एंटरटेनिंग लगता है। फिर उसके बाद भाई ये था जो इन्होंने मील सर्व किया था। और अ, भाई मैंने दाल चावल लिया था, फिर इन्होंने बन दिया, दही का डब्बा, बटर और एक कोई डेजर्ट दी थी जो कि मैंने नहीं खाई क्योंकि मैं मीठा नहीं खाता भाई। और अ, तो अपन ने फटाफट बस वो दाल चावल वगैरह खाया। और अ, फिर भाई एक बार जाके इंफोटेनमेंट स्क्रीन पे चेक किया कहाँ पहुँच गए। तो अभी भी काफ़ी दूर थे भाई, अभी जस्ट पहुँचने वाले थे हम मुंबई मतलब महाराष्ट्र वाले रीजन को। हालाँकि flight इसने भी हमें एटलीस्ट बीस मिनट पहले पहुँचा दिया था यार हमारे अराइवल टाइम से। और अ, मतलब इसमें आपको गेम्स भी मिल जाएँगे देखने के लिए, मूवीज़ भी थी हिंदी इंग्लिश दोनों ही, बट मतलब मेरे को ऐसा कुछ कंटेंट वो नहीं लगा कि मैं देख लूँ। अ, थोड़ा हाँ मैंने थोड़ी देर एंग्री बर्ड्स गेम खेल लिया था, बट फिर क्योंकि रात हो रही थी, खाना खा लिया था, अ, तो यार नींद सॉर्ट ऑफ आ रही थी, बट सो नहीं पाया यार। अगेन वही वाली चीज़ होती है ना कि मैं सो नहीं पाता हूँ फ़्लाइट्स में। थोड़ी देर बस ऐसे ही इधर उधर गर्दन करके थोड़ा सा सेटल आउट हुए कि भाई टाइम कटे किसी तरह, फटाफट पहुँचे दिल्ली में, क्योंकि दो घंटे में यार गाड़ी में बैठ के आया था और फिर दोबारा ये दो घंटा चालीस मिनट flight में बैठना यार, साढ़े चार घंटे ऑलमोस्ट बैठे बैठे ना, मतलब वैसा हो रहा था मेरे को कि भाई बस अब घर पहुंचो यार, अब नहीं और इससे ज़्यादा बैठा जा रहा। तो वही भाई स्क्रीन के साथ मैं टाइम पास कर रहा था उसमें, क्योंकि काम धाम तो कुछ था नहीं अपने पास, अंधेरा हो रहा है, बाहर भी कुछ दिखेगा नहीं, सब लोग अपने स्क्रीन में ही लगे हुए थे। कोई मूवी देख रहा है, कोई गेम खेल रहा है, कोई गाने सुन रहा है। हेडफोन आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, तो मैंने हेडफोन निकाले नहीं यार, और मेरे वाले पता नहीं मुझे दिखा भी नहीं कहाँ चले गए थे, तो मैंने तो फिर बॉदर भी नहीं किया। तो भाई हाँ, इसमें कैमरेज वैमरेज ऑप्शन काफ़ी अच्छे दिए हुए हैं आपको। flight की टेल से आपको कैमरा दिखेगा, flight के आगे, flight के व्हील्स के नीचे एक कैमरा आप एक्सेस कर सकते हो, उस पर आपको दिखेगा। तो ये थे भाई, ये गेम्स ऊनो दिया हुआ है। आप अगर ग्रुप्स में हो तो भाई दो लोग हो साथ में बैठ के भाई ऊनो खेल सकते हो एक सिंगल स्क्रीन पे। फिर भाई ये आपकी मूवीज़ दी हुई हैं, वही पुरानी मूवीज़ यार, इंटरस्टेलर ये सब, मतलब नथिंग वेरी ग्रेट कि कुछ ऐसा नहीं था कि आदमी बोले अरे वाह क्या क्या एंटरटेनमेंट दिखा यार, यही देखूँगा। तो उससे अच्छा तो अपने कुछ डाउनलोड करके ले जाओ यार फ़ोन वगैरह में। फिर आ गए थे भाई अपन वापस अपने अराइवल भी, क्योंकि Air India थी तो दिल्ली के टी थ्री टर्मिनल पे ही वापस आए थे। अपने आइकॉनिक हाथ की मुद्राएँ दिखी, राहत मिली कि चलो भाई आ गए वापस। ब्लू स्मार्ट कैब मैंने बुक करने की कोशिश करी, बट वो मेरे को ऐप पे तो ये बता रहा था कि भाई सारी कैब्स बुकड हैं, क्योंकि हाई वो क्या कहते हैं ड्यू टू मतलब बहुत है हैवी यूसेज चल रहा है अभी, काफ़ी सारे लोगों ने बुक कर लिया। बट फिर भी मैं बाहर जाके ब्लू स्मार्ट के काउंटर पे गया तो वहाँ पे आप बता के ओटीपी दे देते हैं, वो कैब बुक हो जाती है। फिर भाई यहाँ से मैं airport क्रॉस करके आया, उन्होंने मेरे को बोला था कि आप लेवल टू पे चले जाइए, वहाँ पे ब्लू स्मार्ट आपको मिलेगी। और अ, फिर भी यार मैं चला तो गया था, मेरी कैब को आने में लगा ऑलमोस्ट बीस मिनट। बट बंदा बहुत बढ़िया आया था यार, एजुकेटेड सा लग रहा था वो बंदा। उसने भाई मेरे को बीस मिनट में छोड़ा मेरे घर रात को। और भाई घर आके फिर अपन ने अपनी जर्नी करी एंड। तो।